दर्शकों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत कार्यक्रम डॉक्टर कहते की विशेष कड़ी में। दर्शकों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम हर हफ्ते आपके लिए विभिन्न स्वास्थ्य संबंधी विषयों को लेकर आते हैं अलग अलग विशेषज्ञों के साथ में। इसी कड़ी में हमारा आज का विषय है चुंबकीय चिकित्सा से शरीर में होने वाले दर्द का उपचार। और इसी बारे में बातचीत करने के लिए आज विशेषज्ञ के रूप में हमने आमंत्रित किया है डॉक्टर आर के तिवारी सर को, जो कि मैग्नेटिक थेरेपिस्ट हैं या मैं कहूँ ऑल्टरनेटिव थेरेपिस्ट हैं। सर, कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका। नमस्कार।
नमस्कार।
जी दर्शकों, इस पूरे कार्यक्रम के दौरान इस मैग्नेटिक थेरेपी से संबंधित आपके मन में कोई सवाल आए, कोई दुविधा आए, तो आप हमारे टोल फ्री नंबर पे हमें बात कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हैं। तो हमारा टोल फ्री नंबर है one eight double zero two double three nine four one eight. मैं पुनः दोहराती हूँ, एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ। तो दर्शकों, आप इस नंबर पर कॉल कीजिए और आपका जो भी सवाल हो मैग्नेटिक थेरेपी से संबंधित, आप हमारे डॉक्टर साहब से बातचीत करते हैं। इस बेहद ही अलग प्रकार के विषय पे आज चर्चा की शुरुआत करते हैं डॉक्टर आर के तिवारी के साथ। तो सर, मैं पुनः कार्यक्रम में आपका स्वागत करती हूँ और मेरा पहला सवाल यही रहेगा दर्शकों के लिए भी कि और आपके लिए भी कि मैग्नेटिक थेरेपी क्या है और इसका विकास कैसे हुआ, वो हमारे दर्शकों को बताइए। जी जी।
जी मैग्नेटिक थेरेपी उसे कहते हैं जहाँ पर केवल चुंबकों के माध्यम से इलाज किया जाता है। हर प्रकार की बीमारी, चाहे वो शरीर के अंदरूनी हिस्सों का हो या बाहरी हिस्सों का हो, अंगों का हो या हार्मोन्स का ट्रीटमेंट हो, या आप समझें कि कोई भी सिस्टम है उनका हो, किसी भी प्रणाली का इलाज, शरीर के हर हिस्से का इलाज आप जब मैग्नेटिक वेव्स के थ्रू करते हैं तो वो मैग्नेटिक थेरेपी के अंतर्गत आता है।
जी।
और जहाँ तक इसके विकास का सवाल है तो इसका विकास तो सदियों पहले आयुर्वेद काल में अपने भारत में ही हुआ।
जी। हम्म।
और जैसे आप समझिए कि जो गरड़िए होते हैं, जो बकरी और गाय को चराने के लिए जंगलों में जाते हैं, तो वहाँ पर जाते हुए कुछ ऐसे पत्थर, कुछ पहाड़ ऐसे मिल जाते हैं जो मैग्नेटाइज होते हैं।
हम्म।
खास करके जो आयरन ओर वाले एरियाज़ हैं वहाँ पर ये चीज़ें ज़्यादातर पाई जाती है।
जी।
तो कुछ ऐसे बड़े टीले पत्थर के होते थे जहाँ पर लोग जा कर के बैठते थे तो उनको बहुत अच्छा रिलैक्स मिलता था।
हम्म।
अब जैसे मान लीजिए किसी को चोट लग गई, कहीं पे मोच आ गया, वो वहाँ जा कर के बैठा तो उसके मोच को आराम मिल गया।
तो लोग बोले कि ये जो पत्थर है इसमें जादू है, इसमें कुछ विशेष चीज़ है।
जी। जी।
लेकिन बाद में जब वैज्ञानिकों ने देखा कि उसमें तो मैग्नेटिक फील्ड है, वो चुंबकीय है, उसके गुण हैं, वो लोहे को अपनी ओर आकर्षित करता है।
हम्म। जी।
इसकी भी अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरह की कहानियाँ हैं।
जी।
लेकिन धीरे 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 ये इजिप्ट की जो महारानी थी राजकुमारी, इजिप्ट की राजकुमारी को उसके फ्रेंड ने एक छोटा सा मैग्नेट दिया था, छोटा सा मैग्नेट।
हम्म। जी। जी।
आपको ये जान कर के बहुत आश्चर्य होगा, लेकिन ये सत्य है कि उसको अपने बहुत फास्ट फ्रेंड के दिए हुए गिफ्ट को उसने अपने मस्तक पर यहाँ आज्ञा चक्र के ऊपर एक माला बना करके पहनती थी।
हम्म। ओ।
उस मैग्नेटिक फील्ड का असर उनके चेहरे पे ये हुआ कि आजीवन उनका चेहरा 16 साल के बच्चे जैसा
ओ। जी।
आजीवन रहा।
हम्म।
चेहरे पे झुर्रियाँ नहीं आई और हमेशा उनका चेहरा जवान दिखता था।
जी। जी।
तो कई सारी चीज़ें हैं।
हम्म।
मैग्नेटिक वाटर,
जी।
जापान में एक जगह है जहाँ पर ईविया वाटर के नाम से जानते हैं।
जी।
वो मैग्नेटिक जो एक पहाड़ है वहाँ से होकर के पानी आता है और उसमें जाकर के नहाते हैं लोग।
हम्म।
जैसे कि किसी को दर्द है या चर्म रोग है या कई तरह की समस्याएं हैं, तो खाली
जी। जी। जी, मतलब सर हम अगर जिस तरह से आप मुझे बता रहे हैं तो बहुत प्रकार की कहानियाँ ये, और आज का ये आज की ये थेरेपी नहीं है, ये काफ़ी एंशिएंट थेरेपी चली आ रही है।
एंशिएंट है, बहुत पुरानी।
जी सर, हम मैग्नेटिक उपचार की बात कर रहे हैं तो मैग्नेटिक तरंगे भी होती हैं, तो उनकी प्रकृति के विषय में हमारे दर्शकों को कुछ बताइए।
जी।
जी।
हाँ, देखिए पृथ्वी भी दो पोल है, दो ध्रुव है पृथ्वी के, एक नॉर्थ पोल है और एक साउथ पोल है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
तो नॉर्थ पोल पर आप जब जाएंगे तो नॉर्थ पोल जहाँ पर है वहाँ से 5000 किलोमीटर पहले वहाँ पर हवा जमना शुरू हो जाता है।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन साउथ पोल पर जब आप जाते हैं तो 300 किलोमीटर के आसपास,
हम्म। हम्म।
यानी 5000 किलोमीटर के आसपास जो है नॉर्थ पोल पर है, तो करीब करीब 15000 किलोमीटर के आसपास साउथ पोल पर हवा जमना शुरू हो जाती है।
हम्म। जी, तो सर ये तो इसका एक मैं कहूँगी कि एक साइंटिफिक एक पैरामीटर है जो आप बता रहे हैं।
जी।
तो मानव शरीर में ये मैग्नेट किस तरह से काम करता है, चुंबक किस तरह से काम करता है, वो हमारे दर्शकों को बताइए। जी।
हमारे शरीर में लिक्विड अवस्था में आयरन है
जी।
और वो आयरन मैग्नेट की तरफ आकर्षित वो भी होता है।
अच्छा।
जब हम मैग्नेटिक फील्ड में अपने बॉडी को डालते हैं या किसी भी शरीर के किसी हिस्से को मैग्नेटिक फील्ड पर रखते हैं तो वहाँ होता यह है कि मैग्नेटिक फील्ड अपना एक अलग ऑरा क्रिएट करता है और उस ऑरा के हिसाब से शरीर के जो ब्लड सेल है वो उस तरफ आकर्षित होते हैं और मैग्नेटिक वेव्स जो है उसको धक्का दे करके चलने के लिए मजबूर करती है।
हम्म। हम्म। जी।
जैसे मान लीजिए कहीं पे कोई क्लॉटिंग है या कहीं कोई नसों में दबाव पड़ गया है या स्ट्रेन आ गया है, तो वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड के अंदर ब्लड सर्कुलेशन मतलब ज़बरदस्ती की जाती है और इस वजह से जब सेल्स वहाँ पर से होकर के गुजरते हैं तो वहाँ किसी भी तरह का ब्लॉकेज हो या वहाँ पर जैसे फैट का भी जमाव हो गया है या कहीं टूट फूट हो गया है, तो वास्तव में देखा जाए तो शरीर का इलाज तो हमारा ब्लड सेल ही करता है।
हम्म। जी। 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 जी।
ब्लड सेल ही शरीर का डेवलपमेंट करने का भी काम ब्लड सेल नहीं किया और शरीर के अंगों का निर्माण करने का काम, यानी यहाँ तक कि आप हर चीज़ को समझिए कि ब्लड सेल एक डॉक्टर भी है और एक बड़ा इंजीनियर भी है जिसने इस पूरे शरीर का निर्माण किया।
जी। हम्म। हम्म। जी। जी।
हड्डियों में चला जाए तो बोन का निर्माण करता है, मांसपेशियों में मांसपेशियों का निर्माण करता है, बालों का निर्माण कर लेता है, इसके कलर्स का भी निर्माण करता है, लीवर का निर्माण किया, लीवर के अंदर के सारे मैकेनिज्म का वो एक मतलब समझिए कि लैब है, केमिकल का स्टोर है वो।
हम्म। जी। हम्म। जी। सर, हम अगर सरल शब्दों में कहना चाहें मैग्नेटिक थेरेपी को या चुंबकीय पद्धति को, तो मैं कहूँगी कि ब्लड सर्कुलेशन को वो अपने हिसाब से एडजस्ट करता है और शायद उसी से जो शरीर के जो दर्द हैं या जो ब्लॉकेज अगर है वो ठीक करता है। क्या हम इसे सरल शब्दों में इस प्रकार से कह सकते हैं? जी।
सरल शब्दों में ये कह सकते हैं, लेकिन इसके भी कई पहलू हैं।
हम्म। जी।
अकेला सर्कुलेशन वहाँ पर बढ़ जाए
जी।
तो भी बहुत ज़्यादा सर्कुलेशन बढ़ने से भी तकलीफ होती है, सर्कुलेशन कम हो तो तकलीफ होती है, सर्कुलेशन रुक जाए तो वो हिस्सा सड़ने गलने लग जाता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन मैग्नेटिक फील्ड में जब हम जाते हैं तो हमारा ब्लड सर्कुलेशन बैलेंस कंडीशन में होता है।
जी।
जैसे मान लीजिए लोगों को किसी को बहुत ज़्यादा हाइपरटेंशन या ब्लड प्रेशर की शिकायत हो गई है, कोई लो बीपी का शिकायत है, किसी को हाई बीपी का शिकायत है, ऐसे में अगर उनको मैग्नेटिक थेरेपी का ट्रीटमेंट देते हैं तो आप विश्वास मानिए कि लो बीपी और हाई बीपी दोनों बैलेंस होकर के एकदम नॉर्मल कंडीशन पे आ जाते हैं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी सर, आपने लो बीपी और हाई बीपी की बात की, आ, तो इसके आगे ही मैं ये पूछना चाहूँगी कि मैग्नेटिक थेरेपी से कौन-कौन सी बीमारियां हैं जिसका इलाज संभव है, वो हमारे दर्शकों को बताइए। जी।
मैंने अभी तक करीब करीब चौंतीस साल का मेरा अपना अनुभव है।
ओह! जी।
और इससे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि मैं इस थेरेपी के अंदर आया कैसे।
जी।
मेरा एजुकेशन का टाइम था उस समय, मैं बीएससी करने के बाद में मैं आगे की पढ़ाई करना चाहता था।
हुँ।
उसी दौरान जो है हमारी दादी जी का पैरालिसिस का प्रॉब्लम था पंद्रह साल पुराना।
हाँ, सर एक कॉलर हमसे जुड़ गए हैं तो पहले हम एक कॉल ले लेते हैं, फिर हम इस चर्चा को जारी रखेंगे।
जी जी, ज़रूर।
हेलो। हेलो।
हाँ जी।
हाँ जी, कौन बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं?
रामदेव मोहबे नाम है मैडम और डोंगरगाँव जिला राजनांदगाँव छत्तीसगढ़ से बोल रहा हूँ।
जी, सर कार्यक्रम में बहुत-बहुत स्वागत आपका। अ, अपना सवाल पूछिए। जी।
मैडम हार्ट पेशेंट हूँ मैं सत्रह जुलाई को सत्रह जुलाई दो हज़ार तेईस को आया था अटैक।
जी। जी। हुँ।
तो वो कराया था मैं एंजियोप्लास्टी क्या बोलते हैं वो कराया।
जी, जी, जी।
फिर भी अभी कभी कभी दर्द होता रहता है।
हुँ।
तो ये चुम्बकीय पद्धति देख रहा था टीवी में।
जी।
तो उससे क्या रिलैक्स मिल सकता है मैडम?
जी।
जी।
जी सर।
देखिए, हार्ट का एंजियोग्राफी हुआ है, कई लोगों को स्टेंट्स वगैरह भी लगते हैं, कुछ लोगों का जो ओपन हार्ट सर्जरी होती है, बाईपास सर्जरी होती है, तो या तो पहले अगर आप मैग्नेटिक थेरेपी का इस्तेमाल करते हैं ये सब करने के पहले, तो आपको रिलीफ तो मिलता है, और बाद में भी अगर आफ्टर ऑपरेशन या ट्रीटमेंट चल रहा है उस दौरान भी अगर आप लेते हैं तो इसमें बहुत अच्छा रिज़ल्ट है।
जी।
मेरे एक पेशेंट हैं, सुप्रीम कोर्ट में उनकी वाइफ जो है सीनियर लॉयर है और वो खुद जो है उनके साथ ही रहते हैं वहीं दिल्ली में।
हुँ।
तो वो मेरी पेशेंट हैं, उन्होंने अपने पति के बारे में बताया कि इनका जो है स्टेंट्स वगैरह लगे हैं, उसके बावजूद इनको चलने फिरने में सांस फूलता है और तरह तरह के सिम्टम्स आ रहे हैं।
जी, तो सर मैं ये पूछना चाहती हूँ आपसे कि जैसे अगर हम ये थेरेपी करवा लेते हैं, जो एलोपैथी के जो लोग सर्जरी करवा रहे हैं, अगर उसके पहले हम इस मैग्नेटिक चिकित्सा के लिए आएँ तो इसका इलाज संभव है?
जी। संभव है।
जी।
कई लोगों का केस अभी हाल ही में बनारस से केस मेरे पास आया था, उनको हार्ट में 60 परसेंट और 70 परसेंट तक का उनका ब्लॉकेज था।
जी।
चलने में, सीढ़ी चढ़ने में बहुत हाँफते थे, थक जाते थे और कई सारे सिम्टम्स आते थे, चेस्ट पेन भी होता था।
हुँ। जी।
हमारे यहाँ करीब डेढ़ महीना उन्होंने ट्रीटमेंट लिया मैग्नेटिक थेरेपी का।
जी।
अभी तो बोलते हैं कि सर मैं तो अब दौड़ के भी सीढ़ी चढ़ जाता हूँ तो दो मिनट के लिए हाँफता हूँ, फिर ठीक हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है और चेस्ट पेन तो ख़त्म ही हो गया।
जी। तो सर ये चेस्ट पेन के अलावा कौन-कौन सी बीमारी है जिसका इलाज संभव है मैग्नेटिक थेरेपी के माध्यम से? जी।
शरीर में जितने अंग हैं इन सभी अंगों का इलाज मैग्नेटिक थेरेपी से हो सकता है, क्योंकि कोई भी बीमारी सर्कुलेशन के डिसबैलेंस होने से ही होती है।
हुँ। जी। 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 जी।
मैग्नेटिक थेरेपी सर्कुलेशन कम हो या अधिक हो उसको बैलेंस करने का काम करती है। और जैसे ही सर्कुलेशन बैलेंस होता है, सेल्स जहाँ पर आप मैग्नेट लगा देते हैं वहाँ पर सेल्स जो है ज़्यादा से ज़्यादा आते हैं और सेल्स ही रिपेयरिंग का काम करते हैं।
जी।
ये कहना चाहता हूँ।
जी सर, एक कॉलर हमसे जुड़ गए हैं तो पहले हम एक कॉल लेते हैं। हेलो।
हाँ मैडम नमस्कार।
जी नमस्कार, कहाँ से बोल रहे हैं सर और कौन बोल रहे हैं?
मैडम मैं उमर उमरिया डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश से नीरज दुबे बात कर रहा हूँ।
जी नीरज जी, कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार, अपना सवाल पूछिए।
मैडम मुझे ये जानकारी लेना था कि जैसे मेरा भाई जो है वो मेंटल डिसऑर्डर है उसको ओसीडी है।
ओके जी।
तो क्या ये जो मैग्नेटिक थेरेपी है इसके द्वारा उसका ट्रीटमेंट हो सकता है क्या?
जी।
संभव है, संभव है।
जी। तो सर अ, मतलब इसके लिए कैसे अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा आपके पास?
उसके लिए आप यहाँ दूरदर्शन केंद्र से भी आपको मिल जाएगा। और दूसरा ये है कि आप उनके जो रिपोर्ट्स वगैरह हैं पहले वो मुझे भेज देंगे, उसको स्टडी करके मैं आपको बता सकता हूँ कि उसमें करना क्या है। बेसिक तौर पे आप वहाँ पर क्या करेंगे और हमारे पास आने के बाद तो मैं आपको मैग्नेटिक थेरेपी का ट्रीटमेंट बताऊँगा और कुछ दिन उसका इलाज करने के बाद में आपको रिज़ल्ट भी आएगा, उसका रिज़ल्ट भी अपने को बहुत जल्दी मिलता है।
जी जी सर, तो हम यही सवाल पूछ रहे थे सर कि इसके माध्यम से कौन-कौन से रोग ठीक किए जा सकते हैं मैग्नेटिक चिकित्सा के माध्यम से?
जी।
जी।
मैग्नेटिक चिकित्सा के माध्यम से आम तौर पर देखिए लोगों को कमर दर्द होता है, घुटनों का दर्द होता है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है, फ्रोजन शोल्डर है, माइग्रेन है, कब्जियत की शिकायत है, पतले दस्त होते हैं, अमीबियासिस का प्रॉब्लम है, या हिप जॉइंट में आजकल देखिए अवेस्कुलर नेक्रोसिस के नाम से एक बीमारी है जो हिप जॉइंट में होती है। फीमर बोन के हेड जो है वो सड़ने लग जाता है और कुछ कुपोषण के वजह से, विटामिन्स की कमी के वजह से और कुछ जो है पेन किलर्स वगैरह और जो स्टेरॉइड की इंजेक्शन्स वगैरह लोग लेते हैं उसके वजह से भी वहाँ पर सड़न गलन जो है होता है।
जी।
तो मैंने अभी देखा है हाल ही का एक चार केसेस तो मेरे ठीक हुए हैं, जिसमें एक पेशेंट ने ये किया कि ठीक होने के बाद उसको संतुष्टि नहीं थी तो उसने एमआरआई करवाया, तो उसमें ये मिला कि जो सड़ी हुई हड्डी थी, अब आप विश्वास कीजिए कि जैसे ये गोल एकदम स्मूथ है, इसको लगे कि चूहे ने नोच दिया है, इस तरह का था, और उसके ऊपर से एक बोन का नया लेयर क्रिएट हो गया।
जी। जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। ओ।
बॉम्बे हॉस्पिटल में जब उसका ये डॉक्टर्स ने देखा तो वो लोग भी बड़े आश्चर्य में थे कि ये हुआ कैसे, It's impossible.
जी। Yes.
और जब वो देखा उन लोगों ने तो पूछा भाई ये क्या है, तो बताया मैग्नेटिक थेरेपी।
हम्म हम्म हम्म।
तो मैग्नेटिक थेरेपी में ऐसा हो सकता है, विश्वास के बाहर है, लेकिन हमने उसका रिजल्ट लिया है।
हम्म हम्म हम्म।
रायपुर का ही केस है और अभी एक केस मेरे पास नोएडा से आया है, हिप जॉइंट का ही नेक्रोसिस का प्रॉब्लम है।
जी। जी।
फोर्थ स्टेज का केस था, अभी दो महीने के ट्रीटमेंट के बाद में वो स्टेज थ्री पे आ गया। वो भी इसलिए कि उनकी कंपनी ने कहा कि दो महीने में आपका क्या ये है, रिज़ल्ट है, आप दीजिएगा तो फिर हम आप आपको आगे का जो है छुट्टी वगैरह अलाउ करेंगे।
जी। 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 जी सर, हम चर्चा को जारी रखेंगे। पहले कॉलर हमसे जुड़ गए हैं तो पहले कॉल लेते हैं। हेलो। हेलो जी, कौन बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं?
हेलो। हाँ जी मैम गुड इवनिंग मैम मेरा नाम अरुण कुमार है।
जी नमस्कार अरुण जी, कार्यक्रम में स्वागत, अपना सवाल पूछिए।
मैम मैं लुधियाना पंजाब से बात कर रहा हूँ।
जी।
तो मैम मेरी ये शिकायत थी एक मेरी ना घुटने से नीचे पैर में जो पिल्ली हम पंजाबी में बोलते हैं पिल्ली के अंदर जब हम चलते हैं ना तो थोड़ी दूर चलने के बाद मेरा पैर सुन्न हो जाता है पैर से।
हम्म। हम्म। ओ जी।
तो ये पिछले मतलब तीन चार महीने से प्रॉब्लम आ रही है पहले मेरे को नहीं थी फिर मैंने फिजियोथेरेपी करवाई तो मैं उन्होंने बोला ठीक हो जाएगी तो ठीक नहीं हुई।
हम्म। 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 जी।
ये मेरे को तब से हुई जब मैं वैष्णो देवी गया था।
हम्म हम्म हम्म।
तो उसके बाद जब मैं आया मेरे को ये ठीक ही नहीं हुई तो डॉक्टर साहब से पूछना चाहता हूँ ये है क्या?
जी है क्या और इसका मैग्नेटिक चिकित्सा से इलाज संभव है क्या?
पैर सुन पैर सुन हो जाता है मेरा।
जी। जी जी।
देखिए, पैर की पिंडलियों में अगर दर्द है, जैसा कि ये बता रहे हैं पिंडलियों में दर्द है, तो जनरली देखा जाता है कि पैर की पिंडलियों में दर्द उन्हीं को होता है जिनका पेट गड़बड़ हो, जिनका कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो या उनको अमीबियासिस का शिकायत हो, ऐसे लोगों के पैर की पिंडलियाँ जो है हार्ड हो जाती है।
हम्म। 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 जी। हम्म।
और कई लोगों का ऐसा होता है कि बीपी लो रहने से कंटिन्यूएशन में बीपी हाई रहे या लो रहे, ऐसी स्थिति में पैर की पिंडलियों के ऊपर असर पड़ता है। कुछ लोगों को वेरिकोज वेंस की प्रॉब्लम हो या ज़्यादा समय तक खड़े रहते हैं, ज़्यादा चलते हैं, पैर को आराम नहीं मिलता है, इस वजह से होता है। कुछ लोगों को अर्थराइटिस और साइटिका के वजह से होता है। तो अलग अलग स्थितियों में ट्रीटमेंट अलग अलग होता है और इसमें जो मैग्नेटिक थेरेपी से ट्रीटमेंट होता है उसमें बोन की भी अगर समस्या है तो अलग अलग इंटेंसिटी के मैग्नेट्स का इस्तेमाल होता है, उसका फार्मूला अलग अलग बना करके किया जाता है। तो आम तौर पर अगर आपके आसपास कोई मैग्नेट किसी के पास में है तो आधा घंटा पैर दोनों अपने मैग्नेट के ऊपर में रख करके आधा घंटा एक घंटा बैठिए सुबह शाम, और उसी मैग्नेट पर वाटर चार्ज करके अगर आप पीते हैं तो जो अंदरूनी हिस्से में ब्लड सेल में जो गंदगी आ गई है ये गंदगी साफ होगी, डिटॉक्सिफिकेशन होगा और डीऑक्सीडेशन का प्रोसेस फास्ट होगा और आपका ये प्रॉब्लम ख़त्म होने लग जाएगा।
जी। जी।
बहुत इजी तौर पे हो जाएगा।
जी सर, एक कॉलर हमसे और जुड़ गए हैं तो पहले हम एक कॉल ले लेते हैं। हेलो।
हेलो।
हाँ जी, कौन बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं?
हाँ, मैं घुटकू बिलासपुर छत्तीसगढ़ से भगत राम पटेल बोल रहा हूँ।
जी भगत राम जी, बहुत बहुत स्वागत कार्यक्रम में। नमस्कार, अपना सवाल पूछिए।
हाँ नमस्कार, डॉक्टर साहब को भी नमस्कार।
हम्म।
नमस्कार।
और मैं आज के कार्यक्रम ये जानना चाहता हूँ कि जो मैग्नेटिक जो चिकित्सक है, चिकित्सा करवानी है तो उसके लिए कोई उम्र निर्धारण के लिए है कि सभी के लिए है?
हम्म।
और दूसरी बात यह है, यदि दर्द के निवारण के लिए यदि हम मैग्नेटिक थेरेपी करवाते हैं तो इसको एक बार करवाना पड़ता है या बार बार करवाना पड़ता है, इसके बारे में जानना चाहते हैं।
हम्म। जी, बहुत अच्छा सवाल आपका भगत राम जी। सर जी।
बहुत बढ़िया सवाल है।
हम्म।
उम्र का निर्धारण तो ऐसा है कि अगर पाँच साल के बच्चे, पाँच साल से हम लोग शुरू करते हैं इलाज, उससे छोटे बच्चों का इलाज जो है बच्चे स्थिर नहीं रह पाते, मैग्नेटिक थेरेपी में थोड़ा सा उनको स्थिरता होना ज़रूरी है। और बहुत छोटे बच्चे जो दो दिन के भी अगर बच्चे हैं, उनका भी इलाज हम पैड बना करके उनको दे देते हैं, मैग्नेटिक पैड, एज के हिसाब से, शारीरिक मतलब उसके हिसाब से जो उसकी क्षमता है उसके हिसाब से अलग अलग पावर के पैड्स बनते हैं, उनको हम लोग देते हैं, लगाते हैं और उससे आराम मिलता है।
जी।
कई बच्चे जो मतलब सेरेब्रल पल्सी की शिकायत बच्चों को होती है, उसमें मैग्नेटिक थेरेपी का हमने देखा है कि जो चार साल पाँच साल के बच्चे जो खड़े नहीं हो पाते, बैठ नहीं पाते, मैग्नेटिक फील्ड में रखने के बाद में दो से तीन महीने के अंदर वो खड़े होना और चलना शुरू कर दिया उन लोगों ने।
हम्म। जी।
यहीं रायपुर में भी कई केसेस हैं।
जी।
उसके अलावा जो बुजुर्ग आदमी है, जो सांस लेने में दिक्कत है, जिनको हार्ट की दिक्कत आ रही है, सांस लेने में दिक्कत आ रही है, चलने फिरने में थक जाते हैं, भोजन जो है उनका मतलब बहुत कम खाना खाते हैं, कमज़ोर हो जाते हैं, दवाइयाँ काम नहीं करती हैं, बोलते हैं कि इनके ऊपर दवाई काम नहीं कर रही है।
हम्म। हम्म। जी।
तो मैग्नेटिक थेरेपी लेने के बाद में हमने ये देखा है कि उनके अंदर एनर्जी बहुत तेज़ी से डेवलप होता है और जब एनर्जी उनकी बढ़ती है तो बीमारियाँ स्वाभाविक रूप से कम होने लग जाती है, ये तो नेचुरल है।
जी। हम्म। जी सर, जब हम बीमारियों की बात करें तो ख़ास तौर पे आजकल जैसा आपने ऑस्टियोपोरोसिस हम बोल रहे हैं या आर्थराइटिस बोल रहे हैं या स्पॉन्डिलाइटिस वगैरह, इस तरह की जो प्रॉब्लम है जिसमें आम तौर पे हमारे शरीर में दर्द होता है, दर्द की समस्या आजकल युवाओं में बोल लूँ या मैं कोई उम्र नहीं रह गई है दर्द की, तो जो डेली में जो हमको दर्द होते हैं, क्या इसका भी इलाज मैग्नेटिक थेरेपी के माध्यम से संभव है?
जी। जी जी जी।
सर पहले कॉलर जुड़ गए हैं, हम वो कॉल लेते हैं, उसके बाद हम इस सवाल को कंटिन्यू करते हैं।
जी।
हेलो, हेलो, हेलो,
हेलो।
हाँ जी, कौन बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं?
जी कांकेर जिला से जी अक्तूराम दर्रो।
जी सर, कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत अपना, नमस्कार, अपना सवाल पूछिए।
मेरे घुटने में दर्द होता है जी उसको कैसे करने से ठीक होगा?
जी, उनके घुटने में दर्द होता है सर। जी।
घुटने में दर्द है, घुटने में सूजन भी है या घुटना सूखा हुआ है?
हम्म। जी सर, तो वो घुटने में दर्द है।
मैं आपसे, हाँ, घुटने में दर्द है तो घुटने में अगर सूजन है तो वहाँ पर साउथ पोल का इस्तेमाल करते हैं और चारों तरफ से साउथ पोल में डाल देंगे तो घुटने का सूजन जो है आधे घंटे के अंदर, मतलब समझिए कि करीब करीब 25% से ज़्यादा सूजन उतर जाएगा।
जी जी। हम्म। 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 हम्म।
और मैग्नेटिक फील्ड में रहने से उसके अंदर जो अंदरूनी हिस्सों में सूजन है, जैसे घुटने का ये हिस्सा है, इसके बीच में जो प्लेट्स हैं इसके अंदर सूजन आया हुआ है, तो यहाँ भी सूजन कम होगा और दबाव पड़ने से जो दर्द हो रहा था वो दर्द में राहत हो जाएगा।
हम्म। जी सर, ये मैग्नेटिक थेरेपी से जो हम चिकित्सा लेते हैं तो ये क्या एक टेम्परेरी होता है या परमानेंट, कि कुछ समय के बाद में जैसे हमने चिकित्सा ली हम ठीक हो गए, तो ये चिकित्सा परमानेंट रहेगी कि हमारा दर्द परमानेंटली ठीक हो जाएगा कि फिर से हमें एक मैग्नेटिक थेरेपी लेनी पड़ेगी? वो हमारे दर्शकों के लिए।
मैग्नेटिक थेरेपी में शुरुआत में जो दर्द है वो दर्द किल हो जाता है।
जी। जी।
और जो नेचुरली शरीर का वो हिस्सा जैसा होना चाहिए उस हिस्से की रिपेयरिंग चूंकि उसका ही ब्लड सेल करता है, तो उस हिस्से में ना तो वो ज़्यादा रहेगा ना कम रहेगा, उसका जो आकार है, उसका जो प्रकार है, उसकी जो क्वालिटी है वो एकदम नेचुरल क्वालिटी में जब आ जाती है तो लंबे समय के लिए आप समझिए कि बीमारी ठीक हो जाती है,
जी। जी। हम्म। जी। ठीक है, लगभग हम मान लें कि ठीक हो जाती है।
लगभग हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाती
अ, जी सर, एक कॉलर हमसे जुड़ गए हैं तो पहले हम एक कॉल लेते हैं। हेलो। हेलो।
हाँ मैम।
हाँ जी, कौन बोल रहे हैं और कहाँ से बोल रहे हैं?
जी मैम डोंगरगढ़ से जसविंदर सिंह बिट्टू बोल रहा हूँ।
जसविंदर जी, कार्यक्रम में स्वागत, अपना सवाल पूछिए।
जी मैम मैं डोंगर से जसविंदर सिंह बिट्टू बोल रहा हूँ।
हाँ, अपना सवाल पूछिए जसविंदर जी।
मेरा डॉक्टर साहब से प्रश्न है, डॉक्टर साहब ये चुम्बकीय इलाज से महिलाओं लोगों की जो समस्या जो भी होती है क्या वो हल हो सकती है? क्या इससे उनको आराम आ सकता है?
जी।
कृपया जानकारी देवें।
जी जी जी।
है। जी, महिलाओं की समस्या हो या पुरुषों की समस्या हो, जो उनके व्यक्तिगत तकलीफ़ें हैं, ये सारी तकलीफ़ें मैग्नेटिक थेरेपी से होती है, ठीक होती है।
हम्म।
जैसे बच्चियों को देखिए, पेट में दर्द होता है, ये पीरियड्स के समय में, मासिक धर्म के समय पेट में दर्द होता है, मैग्नेटिक थेरेपी में बिना किसी दवाई का थेरेपी किया और उनके पेट के दर्द में आराम मिलने लग गया। और बाद में अगर कंटिन्यूएशन में तीन महीना भी अगर कर लिया तो वो पीरियड का दर्द नेचुरली ख़त्म हो जाता है।
जी सर, तो इससे हम मान लें कि हर प्रकार की समस्या का समाधान होता है मैग्नेटिक थेरेपी से।
जी जी जी
आ, सर, क्योंकि समय की अपनी एक सीमा है, सवाल तो बहुत सारे हैं, तो जाते-जाते एक तो दर्शकों का आपके, आ, आपका संदेश दर्शकों के लिए, और दूसरी बात कि बाजार में आजकल बहुत सारे उपकरण मौजूद हैं जो मैग्नेटिक थेरेपी करने का दावा करते हैं, तो वो कितने सही हैं, इस प्रश्न को लेते हुए आपका संदेश दर्शकों को।
जी।
जी सर।
देखिए, बाज़ार में जो चीज़ें उपलब्ध है वो किसी डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब की हुई नहीं है और ना ही उसकी जानकारी है कि इसमें कितने इंटेंसिटी के, कितने पावर के मैग्नेट्स लगे हुए हैं।
जी। जी। जी।
कोई मैग्नेट 500 गॉस का है, कोई 50 गॉस का है, कोई 5000 गॉस का है। तो ये गॉस पावर में इसके पावर को नापते हैं और क्यूसेक पावर में इसकी जो है इंटेंसिटी होती है। तो ये अगर डेफिशिएंट पावर का होगा तो कई बार ये मैग्नेटिक वेव्स जो है लोगों को फ़ायदा नहीं पहुंचाती, बल्कि तकलीफ़ में लगता है कि तकलीफ़ बढ़ रही है। ऐसी शिकायतें मेरे पास में आई है।
यानी एक प्रशिक्षक के माध्यम से ही हम इस थेरेपी को करवाएँ सर जी।
तो किसी डॉक्टर के माध्यम से प्रिस्क्राइब किया हुआ चीज़ अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो 100 परसेंट आपको रिज़ल्ट मिलना है और आपको आराम मिलना ही मिलना है।
जी।
तो ये चीज़ मैं कहूँगा कि बाज़ार में ऐसे बेतरतीब तरीके से बेल्ट वगैरह बना करके थेरेपी के नाम पर लोग जो है पैसे लूटते हैं तो वैसा आप अपने आप को ठगने मत दीजिए।
जी। जी।
आप जो भी थेरेपिस्ट है आपके आसपास में उनसे मिल करके और आप तरीके से उसका इलाज करवाइए।
और एक थेरेपिस्ट के माध्यम से ही हम जी। जी।
बिना दवाई के आप 100 परसेंट ठीक हो सकते हैं। फुंसी से लेकर कैंसर तक का इलाज मैग्नेट थेरेपी में है।
जी। सर बहुत ही अच्छी जानकारियाँ आपने दी। आप हमारे कार्यक्रम में आए इसलिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद और नमस्कार सर। जी।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
जी। जी सर। दर्शकों उम्मीद करते हैं कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। आने वाले अंकों में ऐसे ही नए विषयों को आपके समक्ष लेकर उपस्थित होंगे। दीजिए हमें इजाज़त। नमस्कार।
नमस्कार।